अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम अली है और भाई Xiaomi is not coming slow। 2023 में हर प्राइस सेगमेंट में Xiaomi ने अपनी एक अलग से ही वाइब रखी हुई थी, हर डिवाइस अवेलेबल कराई हुई थी। और 2023 में Xiaomi ही एक ऐसा ब्रांड है जिसकी रेगुलर प्रोडक्ट्स जो है ना वो हमें देखने को मिली है, स्पेशली 2023 के मिड के बाद। लेकिन यहाँ पर 2023 एंड हो रहा है, वहीं पर Xiaomi मजीद एग्रेसिव आ रहा है अपने एक मिड रेंज या आप बजट रेंज सेगमेंट के फोन के साथ कह सकते हैं, वो है redmi 13C। Pakistani market में इसको लॉन्च कर दिया है। रिटेल प्राइस चार जीबी एक सौ अट्ठाईस जीबी अंडर थर्टी के आपको मिलेगी और अगेन यहाँ पर आपको थर्टी थ्री के के अराउंड जो है ना वो six GB one two eight GB वाला वेरिएंट देखने को मिल जाता है। तो आज की इस वीडियो में करते हैं इसको अनबॉक्स और देखते हैं कि बॉक्स कंटेंट क्या है और हमारा एक्सपीरियंस इस फोन के साथ क्या निकल कर आता है और ये फोन हमें क्या ऑफर करता है। तो वीडियो को एंड तक देखिएगा, लाइक शेयर एंड Subscribe के साथ नोटिफिकेशन बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। अब मैं आपको ज्यादा बोर नहीं करता, वीडियो शुरू करते हैं। वेल, दोस्तों सबसे पहले Unboxing तो इस तरह से हमें कुछ पीआर बॉक्स भेजा गया है, मी का लोगो हमें देखने को मिल रहा है और ब्लिंग इट ऑन को भी मेंशन किया गया है, ग्रीन कलर का टोन। ओपन करते ही redmi 13C bling it on और इस तरह से बॉक्स है और एक हमें सेल्फी स्टिक देखने को मिल रही है और ये सेल्फी स्टिक Xiaomi वाली है, तो भाई इसको रख लेते हैं साइड पर। और यहाँ हमें देखने को मिल जाता है बॉक्स, बॉक्स को निकालते हैं बाहर, दूसरे बॉक्स को रखते हैं साइड पर। यहाँ पर redmi 13C का जो कलर टोन है बॉक्स का रेड और व्हाइट को मिक्सर किया गया है। 6.74 इंचेस के display को सामने की साइड में मेंशन किया गया है। छह जीबी एक सौ अट्ठाईस जीबी वाला वेरिएंट जिसकी मैं Unboxing कर रहा हूँ, नेवी ब्लू कलर है। रैपर को कट कर लेते हैं और रैपर को कट करने के बाद हमें इस तरह से कुछ पैकेजिंग देखने को मिल जाती है। सिम इजेक्टर टूल मिलता है ऊपर वाले पैक में और यहाँ पर सिलिकॉन केस हमें बॉक्स में देखने को नहीं मिल रहा। फिर हमें type A to type C वाली केबल देखने को मिल रही है और अगेन यहाँ पर आउट ऑफ द बॉक्स जो चार्जर है वो दस वोल्ट का है। वैसे ये फोन अट्ठारह वाट की फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करता है। तो डिवाइस को लाते हैं सामने और रैपर में से निकालते हैं। अब ये है भाई redmi 13C की फर्स्ट लुक। अब यहाँ पर भाई आप लुक देखो तो सारे ब्रांड अपने मिड रेंज सेगमेंट में लुक के ऊपर काफी ज्यादा तवज्जो दे रहे हैं और ये फ्रॉस्टेड लुक के साथ आता है। रियर पॉलीकार्बोनेट का स्टफ है, डुअल कैमरा का जो सर्कल शेप में आपको सेटअप मिल रहा है। वैसे ये तीन कैमरास आपको रियर साइड पे देखने को मिलेंगे। अगेन यहाँ पर एक फ्लैश लाइट देखने को मिल रही है और 50 मेगापिक्सल की ब्रांडिंग है, redmi की हमें ब्रांडिंग देखने को मिलती है और पूरा फ्लैट और बॉक्सी फ्रेम है। In hand feel fully latest phone वाली आपको आने वाली है। अब फ्रेम इसका प्लास्टिक वाला है, मैट फिनिशिंग में है, बैक अलग से है, फ्रेम अलग से है और वॉल्यूम रॉकर की इसके साथ ऑन ऑफ की और फिंगरप्रिंट सेंसर हमें साइड वाला देखने को मिल जाता है। ऊपर वाली साइड पर 3.5 का जैक रखा गया है, एक साइड पर सिम ट्रे जहां पर दो सिम्स की और एक मेमोरी कार्ड की स्लॉट अभी आपको देखने को मिलती है। मेमोरी कार्ड भी आप एक्सपेंड कर सकते हो। उसके अलावा बॉटम की साइड पर आपको टाइप सी की कनेक्टिविटी मिलेगी, एक माइक मिलेगा और एक स्पीकर ग्रिल देखने को मिल जाती है। थिकनेस की बात करते हैं, 8.1 एम एम के थिकनेस है और पूरा कहीं से फील नहीं आती, मतलब कि तीस हजार रुपए का फोन है आज। मतलब अगर आपने कोई पिछले छह महीने पहले देखा हो ना तो redmi 12C लॉन्च हुआ था सैंतीस अड़तीस हजार का, तो ये उसका एक प्रॉपर अपग्रेड जो है ना वो Xiaomi लेके आया है। और यहाँ पर डिजाइन में नो डाउट पूरी की पूरी अपग्रेड है और इन हैंड फील काफी ट्रेंडी और काफी जबरदस्त किस्म की निकल कर आती है। वेट भी एक सौ बानवे ग्राम के अराउंड इस फोन का है, तो वेट भी ज्यादा आपको देखने को नहीं मिलेगा। इवन थिकनेस भी इस प्राइस सेगमेंट में तो आपको अच्छी देखने को मिल जाती है। स्क्रीन की बात करते हैं, स्क्रीन है 6.72 इंचेस का, एक 720 IPS panel है। अच्छी बात यह है कि 12C से अपग्रेड यहाँ पर आपको 90 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट का देखने को मिलेगा। जी हाँ दोस्तों, वो आपको 90 हर्ट्ज में नहीं मिलता था, 60 हर्ट्ज में मिलता था, तो यहाँ पर आपको 90 हर्ट्ज का अपग्रेड देखने को मिल रहा है। बाय the way यहाँ पर नॉच वाला डिस्प्ले देखने को मिल जाता है, ऊपर वाला जो बेजल है वो कम है, चिन मिड रेंज सेगमेंट की देखने को मिल जाती है। आउटडोर विजिबिलिटी और इंडोर विजिबिलिटी की बात करते हैं तो 480 जो है ना वो आपको पीक ब्राइटनेस मिलेगी, तो ये एक अच्छी विजिबिलिटी है आउटडोर और इंडोर लाइट के लिए। इंडोर लाइट में आपको विजुअल एक्सपीरियंस ज़्यादा बेटर होगा, थोड़ा सा ब्राइटर फील होने वाला है क्योंकि पीक ब्राइटनेस नेट्स थोड़ा सा ज़्यादा है। अगेन यहाँ पर आपको वाइड वन एल वन का सपोर्ट मिलता है, जो कि I think इस प्राइस सेगमेंट में बॉक्स बैक फोन शायद कोई एक आधा हो जिसमें मिलता हो। ओटीटी प्लेटफॉर्म आप फुल एच डी रेजोल्यूशन पर एंजॉय कर सकते हो। This is a main USP of this phone, मतलब आपको कोई भी नेटफ्लिक्स वगैरह एंजॉय करना है तो वो आप यहाँ पर जो है ना फुल एच डी रेजोल्यूशन पर जो है वो एंजॉय कर सकते हो। उसके अलावा अगर इस फोन के हार्डवेयर की बात करते हैं तो दिस इज ओनली फोन जो कि एक अच्छा हार्डवेयर अपनी प्राइस सेगमेंट के हिसाब से लेके आ रहा है, क्योंकि यहाँ पर MediaTek Helio G85 मिलता है, 2.0 Octa core है, माली जी फिफ्टी फोर वाला हमें जीपीयू देखने को मिल जाता है। और again benchmark scores M I U I fourteen out of the box और एंड्रॉइड 13 है, तो बेंचमार्क स्कोर्स आपको जो है ना वो दो लाख नब्बे हजार के अराउंड देखने को मिल जाते हैं। चार जी बी, एक सौ अट्ठाईस जी बी और छः जी बी, एक सौ अट्ठाईस जी बी की दो रैम और रोम के वेरिएंट है। ये छः जी बी वाला वेरिएंट है, ये दो जी बी एक्सटेंड भी कर सकता है, जैसा कि आजकल लोगों ने मार्केट किया होता है बॉक्स के ऊपर लगा के। लेकिन ओवरऑल एक स्टेबल यूआई देखने को मिलती है। अभी रिसेंटली हम लोगों ने रियलमी का सी थ्री इसी प्राइस सेगमेंट में कवर किया था। देखो भाई, उस फोन के अंदर वाइड वन एल थ्री का सपोर्ट था और अगेन वहां पर अगर हम लोग यूआई की बात करते हैं तो रियलमी की यूआई टी यूआई थी, आ, कुछ फीचर्स कम देखने को मिलते थे। तो यहाँ आपको एक स्टेबल यूआई देखने को मिलती है, पूरे के पूरे फीचर मिलते हैं, कोई गो एडिशन नहीं है, तो ये भी इस फोन को प्लस पॉइंट बनाता है। बाय द वे अगर पबजी खेलनी हो तो 40 एफ पी एस है, जायरो इस फोन के अंदर अवेलेबल नहीं है। बाकी डे टू डे और अच्छा यूजेज आपको ये ये जो हार्डवेयर है ये प्रोवाइड कर देता है। यूनिसॉक टी सिक्स वन टू हो जाए या अगर MediaTek का हीलियो जी थर्टी सेवन भी आपको मिल रहा हो तो उनसे तो MediaTek Helio G eighty five जो है ना ये थोड़ा बेहतर ही काम करता है। और इस प्राइस सेगमेंट में दिस इज ओनली फोन. इससे पहले redmi 12C था, अब 13C आपको देखने को मिलता है। कैमरास की बात करते हैं तो 13C में 12C से 5 मेगापिक्सल की जगह 8 मेगापिक्सल का कैमरा मिलता है। फुल एच डी प्लस रेजोल्यूशन पर ये वीडियो रिकॉर्ड कर सकता है 1080p रेजोल्यूशन के साथ, 30 फ्रेम पर सेकंड। और अगेन बैक कैमरा की बात करते हो तो 50 मेगापिक्सल का आपको यहाँ पर मेन सेंसर देखने को मिल जाता है और इस 50 मेगापिक्सल से भी आप 1080p 30 एफ पी एस पर जो है वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हो। हमने थोड़ा सा बहुत डे लाइट के शॉट्स लिए हैं। एक बेसिक फोन है तो बेसिक कैटेगरी का ही आपको रिजल्ट देखने को मिल जाएगा। ओवरऑल यहाँ पर कोई कंपैरिजन आएगा तो उसके साथ जरूर कंपेयर करेंगे। वैसे रियलमी का जो फोन आता है वो फ्रंट साइड से सेवन ट्वेंटी पी वीडियो बना सकता है, टेन एटी पी तो वीडियो नहीं बना सकता। तो यहाँ पर ये एडवांटेज आपको उस फोन पर इस फोन की सुपीरियरिटी जो है वो नजर आने वाली है। अब आगे इस फोन के अंदर 18 वाट की फास्ट चार्जिंग है और ये फोन 5000 mAh की बैटरी के साथ आता है, but out of the box 10 watt का चार्जर है। ये काइंड ऑफ मुझे लगता है कि यहाँ पर 18 वाट का चार्जर होता तो ज़्यादा चीज़ें बेहतर हो सकती थी। 18 वाट पे चार्ज करने के लिए आपको चार्जर अलग से लेना पड़ेगा। 18 वाट के साथ 5000 mAh अराउंड साढ़े तीन घंटे में चार्ज होता है और वहीं पर अगर सेवन ट्वेंटी पी हो और आपको अच्छा डिस्प्ले मिल रहा हो तो आपको ऑलमोस्ट 10 से 12 घंटे का स्क्रीन ऑन टाइम, मतलब 2 दिन का बैटरी बैकअप तो ईजिली ये फोन प्रोवाइड कर देता है।
फोर जी की सपोर्ट मिलती है, फोर जी वी की सपोर्ट देखने को मिल जाती है। आ, बाकी जो फाइल साइड फिंगरप्रिंट माउंटेड है वो भी कोई काम करता हुआ नजर आया। बायोमेट्रिक्स में फेस अनलॉक की भी ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगी इस फोन के अंदर। हैंड्स फ्री का आउटपुट भी अच्छा है जो मैंने चेक किया अभी तक, और एयर वॉल्यूम भी जो है ना, कॉल वॉल्यूम भी मुझे ठीक देखने को मिला है। गूगल का डायरेक्ट मिलता है तो वो सारी चीज़ें आप जो है ना वो जानते हैं ऑलरेडी Xiaomi की यूआई के साथ। तो ये है redmi का 13C which is available under 30K। आपने चेक करना हो ऑनलाइन तो लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, और आपकी जो राय हो इस फोन के बारे में do let me know in comment section. बस आज की वीडियो में इतना ही, मुलाकात होगी नई वीडियो में किसी नई unboxing, किसी नए review, किसी नए कंपैरिजन के साथ। तब तक मुझे इजाजत, मैं हूं अली अब्बास mastech से, पाकिस्तान पाइंदाबाद, अल्लाह हाफिज़।